तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था, अरे यार जिसने पिछला वीडियो नहीं देखा तो जाके पहले उसको देखो, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। यार ये तो गलत बात है, आप रेगुलर वीडियोस देखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो।
अरे भाई भाई समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार। प्लीज भाई, मैं भाई समझ के बोल रहा हूँ दोस्तों, दिल से लगता है भाई, आप समझ ही।
तो ब्रैन को पता लग जाता है कि कोई उन पर नज़र रख रहा है through all CCTV camera and all their cell phones. उन्होंने उनके सेल फोन्स एंड कैमरा को हैक कर लिया था और जब उनको पता लगता है कि ब्रैन को पता लग गया है तो वो उसको मारने पहुंच जाते हैं और लिफ्ट में उसका काम तमाम भी कर देते हैं। अब आगे ब्रैन के केस की इन्वेस्टिगेशन चल रही होती है, बट, बट सारे रॉयल पुलिस को एरिक की तरफ से डायरेक्ट ऑर्डर्स मिले हुए होते हैं कि इस केस से फ़िलहाल दूर रहें जब तक उनको कुछ करने के ऑर्डर्स ना दिए जाएं, बिकॉज ब्रैन पर जिस टाइम अटैक हुआ था उस टाइम की सीसीटीवी फुटेज डिलीट कर दी गई थी। तो मे बी एरिक को लगा होगा कि आरआईएस में से कोई मिला हुआ है। इन भाई साहब को गुस्सा आ जाता है कि एरिक को हम पर भरोसा नहीं। बोरिस उसको समझाता है कि जैसा एरिक के ऑर्डर्स हैं वैसा ही करना सही रहेगा। उनको ब्रैन का टूटा हुआ लैपटॉप और फोन मिलता है। लिली और कीथ ऑपरेशन थिएटर के बाहर होते हैं। कुछ समय के बाद डॉक्टर बाहर आते हैं। वो बताते हैं कि ब्रैन सरवाइव कर गया बट वो अभी अनकॉन्शियस है। कीथ के पूछने पर डॉक्टर बोलते हैं नहीं, मेरे को ऐसा लगा नहीं कि ब्रैन की बॉडी पर डिफेंसिव वुंड्स हैं, ऐसा लग रहा था कि किसी ने उसके पीछे से अटैक किया उसको पता चलने से पहले ही। वैसे तो वो डॉक्टर इन सब चीज़ का कोई प्रोफेशनल नहीं है, पर उसने अपना अकॉर्डिंग बताया। आरआईएस का मेंबर होने के नाते वो कीथ से सिग्नेचर करवाते हैं पेपर्स पर। सिग्नेचर को देखकर उस डॉक्टर को पता लगता है कि यही कीथ फ्लिक है। वो अकेले में कीथ को बताता है कि ब्रैन ने अपना होश खोने से पहले उसको एक काम करने के लिए बोला था कि वो डायरेक्ट कीथ फ्लिक को पर्सनली खुद ये वॉच दे। लिली एरिक को ब्रैन की कंडीशन के बारे में बताती है कि सब कुछ ठीक है, वो खतरे से बाहर है, वो अभी अनकॉन्शियस है, उसके वुंड्स अभी हट करेंगे तो, तो उसे कुछ दिनों तक रेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। डॉक्टर्स ने बोला था कि ये मिरेकल है कि ये किसी तरह से ब्रैन बच गया, पता नहीं कैसे पर वो बच गया। एरिक ब्रोडी एंड टाकेडा नाम के दो बंदों को ब्रैन की निगरानी करने के लिए भेजता है ताकि लिली एंड कीथ दोनों वापस आ जाएं केस को इन्वेस्टिगेट करने में हेल्प करने के लिए। और वो ब्रैन की कंडीशन को अभी सीक्रेट रखने को बोलता है क्योंकि वो अभी किसी और पर ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं, क्या पता जो अटैकर है वो दोबारा अटैक करने के लिए आ जाए। ब्रैन को अभी भी खतरा है। अब उस वायलिन शॉप का सीन दिखाया जाता है जिसमें कोकू काम करता है।
जिस वायलिन को फर्स्ट या सेकंड एपिसोड में कोकू ने उसको ठीक किया था, उसके ओनर उसको लेने के लिए आए होते हैं और वो ये देखकर खुश हो जाते हैं कि ये वायलिन पहले से भी ज़्यादा अच्छा है, मतलब बहुत अच्छे से सही किया है, अब ये पहले से भी अच्छा बज रहा है। कोकू को सुनाई देता है टच कैनोपस, क्योंकि बाहर कीथ जा रहा होता है और उसको पिछले एपिसोड वाली बात याद आ जाती है जिसमें लाइब्रेरी के बाहर भी कुछ यही हुआ था। कीथ और लिली रास्ते में होते हैं, वो रॉयल पुलिस स्टेशन जा रहे होते हैं और कीथ उस वॉच को बहुत ध्यान से देख रहा होता है जो ब्रैन की होती है। लिली उस पर शक करने लग जाती है। वो कहती है जब से तुम हॉस्पिटल से निकले हो तुम बहुत स्ट्रेंज बिहेव कर रहे हो। तो कीथ कहता है ऐसा कुछ नहीं है, अगर तुमको शक हो रहा है तो मेरे साथ चलो, साथ साथ चलो। एक वो शॉपिंग करने वाले स्टोर में जाकर बाथरूम यूज़ करता है उनका। लिली कहती है अब तुम पक्का झूठ बोल रहे हो। बाथरूम में जाते ही वो कायला को फ़ोन लगाता है। वो उस कॉल को सिक्योर लाइन पर स्विच करने को बोलता है। कायला कर देती है और वो कायला से कहता है जब भी तुम फ्री हो जाओ मेरे को सभी फॉलोइंग मेंबर्स की लिस्ट भेजना। कायला पूछती है तुमको ये किस लिए चाहिए? वो कहता है ये तो मेरे को अभी तक खुद नहीं पता। बाद में लिली कहती है मुझे पता है तुम टॉयलेट में सिर्फ टॉयलेट करने नहीं गए थे। कीथ कहता है तुम मेरे पे कुछ ज़्यादा ही शक कर रही हो। वो आरआईएस पुलिस स्टेशन वाली बिल्डिंग में पहुंच जाते हैं। कोकू भी अपनी पावर से छुप के एक फ्लैश की स्पीड में अंदर घुस जाता है। लिली बहुत गुस्से में होती है, ये कीथ अपने आप को समझता क्या है, मेरे को हमेशा ही इन सबसे दूर रखना चाहता है। अचानक से कायला गेट से निकलकर लिली को रूम के अंदर खींचकर उससे हाथ ऊपर कर चुपचाप अपना सेलफोन देने के लिए बोलती है, क्योंकि उसका फ़ोन भी बाकी सभी लोगों की तरह हैक किया जा चुका है जो भी पुलिस स्टेशन में है। उनके पास पूरी आरईएस स्टेशन का ऑडियो एंड वीडियोस की इंफॉर्मेशन थी और ये बात ब्रैंडन को पता लग गई थी, इसलिए वो उसको मारने की कोशिश कर रहे थे। एरिक के कहने पर कायला ने ब्रैन के टूटे हुए लैपटॉप का डाटा रिकंस्ट्रक्ट कर लिया। ऑपरेशन बहुत ही डिफिकल्ट था, पर कायला के हार्ड वर्क के बाद वो भी इन सब चीज़ों का पता लगा लेती है। ये हिडन फाइल्स बहुत ही क्लेवर तरीके से छुपाई गई थी, पता नहीं ब्रैन को इनके बारे में कैसे पता लग गया। कायला उनकी लोकेशन को लोकेट कर पाती उससे पहले उन्होंने उस सिस्टम को ऑफ कर दिया। तो फिर लिली बोलती है चलो कीथ के पास चलते हैं, उसको कुछ ना कुछ ज़रूर पता होगा। कायला कहती है कुछ देर पहले ही तो उसका फ़ोन आया था, उसने मेरे से पिछले पाँच साल से लेकर अब तक की पर्सनल लिस्ट मांगी थी। अगले सीन में मीनाक्षी को पता लगता है कि ब्रैन अभी भी जिंदा है। एक आरआईएस का मेंबर ही होता है जो उनसे मिला होता है, जिसने मीनाक्षी को बताया कि ब्रैन अभी जिंदा है, इसीलिए ये बंदा कहता है मेरे को हैंडल करने दो। तो मीनाक्षी कहता है कि नहीं, हमारा जो आरआईएस में एक बंदा है उसको मारने दो, हम सबूत नहीं छोड़ सकते।
पर फिर भी वो कहता है कि वो ऑलरेडी एक बार फेल हो चुका है। तो मिनात्सुकी कहता है अगर वो अगली बार फेल हुआ तो तुम उसको एलिमिनेट कर सकते हो, यानी कि उसको मार सकते हो। वो मिनात्सुकी से गोल्ड एम्ब्यूल्स मांगता है तो यूना कहती है I hope you are not wasting them. तो उसको गुस्सा आ जाता है, यूजलेस बिच, तुम किससे बात कर रही हो। मिनात्सुकी उसको गोल्ड एम्ब्यूल्स देता है और उसको काम पर लगा देता है। लाइका को उस पर नज़र रखने को बोलता है और यूना को उस प्रोग्राम को डिलीट करने को बोलता है। कीथ उसी डॉक्टर के पास कॉफ़ी पीने के लिए जाता है और उसको कॉफ़ी पहले से भी ज़्यादा कड़वी लगती है। कोकू कीथ का पीछा कर रहा होता है। वो दोनों आपस में बात करते हैं कि जिस केस पर वो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं वो उसके किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंचे। ये बो, ये बोलता है कि मैं कॉलेज टाइम में एक बात हमेशा सोचता था कि अगर मेरे को एक मेडिसिन बनाने का मौका मिला तो मैं तो मैं एक ऐसी मेडिसिन बनाऊंगा जिससे तुम्हारा ट्विस्टेड माइंड इस तरह के एटीट्यूड को ठीक कर सकूं। कीथ रिप्लाई करता है कि नहीं कर सकते, हमको किसी ह्यूमंस ने नहीं बनाया, स्पेशली माइंड को, जो किसी के भी कहने पर कुछ भी करे। तो फिर वो पूछता है मेरे को किससे कंप्लेंट करनी चाहिए। कीथ कहता है गॉड से। इसको सिगरेट पीने का बहुत मन करता है जब भी ये दोनों साथ में होते हैं। फिर कीथ उससे एक नॉवल बुक के बारे में बात करने लग जाता है जो कीथ ने इसको कई साल पहले पढ़ने के लिए दी थी, मोबी डिक नाम की। वो उस घड़ी को ध्यान से देखता है और ये कहकर वहां से चले जाता है कि मैं जा रहा हूँ अपने क्रिमिनल को पकड़ने के लिए। अगले सीन में कामुई एक गली में होता है और वो गोल्डन एम्ब्यूल्स के लिए इतना तड़प रहा होता है जैसे कि कोई ड्रग एडिक्टिव ड्रग्स ना मिलने पे करता है। वो उस गोल्डन लिक्विड को पी रहा होता है। कुछ गुंडे वहां पर आ जाते हैं और वो उससे उसका वॉलेट मांगने लग जाते हैं। वो उसका गोल्डन लिक्विड भी फैला देते हैं और वो फिर उनमें से एक आदमी को मार देता है। बाकी सब डर के मारे भाग जाते हैं और उनमें से जो एक पीछे रह जाता है उसको लाइका मार देता है और कामुई को इंजेक्शन लगा देता है। और लाइका पुलिस वाले को अपने हाथ पर बने हुए इस टैटू या स्टिकर को दिखाकर उनको हिप्नोटाइज कर लेता है। एक बंदा अपनी ड्यूटी पर नहीं होता तो कीथ को उस पर शक होने लग जाता है और वो पुलिस स्टेशन से चले जाता है। फिर बाद में लिली वहां पर आती है। लिली एक बंदे से पूछती है कीथ कहाँ गया। वो कहता है वो आया था पर तुरंत चला गया। वो लिली को टाकेडा और ब्रोडी के पास कुछ कुछ सामान ले जाने को बोलता है। एक बंदा ब्रैन को हॉस्पिटल में मारने के लिए पहुंच जाता है। कीथ ऐसा नहीं होने देता है। कीथ ऑलरेडी वहीं पर होता है। उसको पता था कि वो उस पर अटैक करने आएगा। ये और कोई नहीं बल्कि आरईएस का मेंबर शॉन है। कीथ को पता लग जाता है क्योंकि ब्रैन ने उसको अपनी वॉच के जरिए उसको एक मैसेज दिया था। उस वॉच में जो नंबर या कोड को इंग्लिश लेटर में कन्वर्ट करा जाए तो Sean Henry Richard, J H R, Sean Henry Richard. मेरे को टाइम जोन्स एंड इतनी महंगी वॉचेस की नॉलेज नहीं है तो मेरे को एग्जैक्ट नहीं पता पता नहीं क्या फ्रेंच और इंग्लिश स्टैंडर्ड टाइम जोन के एक टाइम के अकॉर्डिंग उसको कोड से लेटर में कन्वर्ट करा, कैसे उसने जे एच आर को कन्वर्ट किया, जो भी है फाइनल रिजल्ट हमें ये पता है कि ब्रैन ने कीथ को एक मैसेज दिया था उस वॉच के जरिए, और इस तरह से ब्रैन ने कीथ को मैसेज पहुंचाया कि किसी को पता ना चले अगर उस घड़ी को भी देखे, सिर्फ वो कीथ ही समझ सकता था। बस मेरे को इतना पता है कि कीथ ने पता लगा लिया जो भी मैसेज ब्रैन ने कीथ तक पहुंचाना चाहता था। ब्रैन ने उस मैसेज को जो वो जे एच आर था उस मैसेज को लिफ्ट में इसलिए नहीं छोड़ा क्योंकि उसको पता था कि अटैकर कभी भी लिफ्ट में दोबारा आकर उन ट्रेसेस को मिटा सकता है, क्योंकि शोन एक आर ई एस का मेंबर होता है। कीथ इसका बस फ्रेंड बनने का नाटक कर रहा था। उसको तो आठ साल पहले इस पर शक हो गया था जब एक केस में उसको मल्टीमीडिया कैमरा प्रोग्राम के बारे में पता लगा था, वही मल्टीमीडिया कैमरा प्रोग्राम जिससे ही अभी इन लोगों पर नजर रखे हुए थे। फिर शॉन कुछ बातें बोलता है, एक्चुअली में वो शॉन नहीं होता, मे बी वो हिप्नोटाइज होता है, कोई उसका माइंड कंट्रोल कर रहा हो। लिसन कीथ फ्लिक, जब तक मैं जिंदा हूँ मैं तुमको माफ़ नहीं करूँगा। मैं ये बार बार करूँगा। जिनको तुम प्यार करते हो, जो तुम्हारे करीबी लोग हैं, मैं उन सबको एक एक करके मार डालूंगा। बिल्कुल उसी दिन की तरह मैं सब लोगों को एक एक करके जो भी तुम्हारे करीबी लोग हैं उनको मार दूंगा। क्या तुम उनको बचा पाओगे? लास्ट में फिर तुम ही बचोगे। तुम अपनी आंखों से, हेटरेट की आइज से ये सब देखोगे, सब बर्बाद होते हुए। जिनको भी तुम चाहते हो वो खून से लथपथ होंगे। Like the cycle of death and rebirth. ये हमेशा रिपीट होता रहेगा और हमेशा चलेगा। और ये सब चीज़ तुम्हारे मन दिमाग में छप जाएगी कि, कि मेरे को तुमने मारा था, मैं हेल में तुम्हारा वेट करूंगा। ये कहकर वो चाकू से अपना गला काटकर अपने आप को मार लेता है। कीथ शॉन का ब्लड रोकने की कोशिश करता है, तभी कोकू उसको किडनैप कर लेता है। लिली फूड सप्लाई लेकर वहां पहुंचती है। वो देखती है कि टा-, टाकेडा और वो बेहोश पड़े हैं, शॉन भी खून से लथपथ हुआ है। वो कॉल लगाकर हेल्प मांगती है। शॉन उसको भागने को बोलता है। कीथ की जैसे ही आँख खुलती है, सामने कोकू बैठा होता है। वो पूछता है, तुम कैनोपस हो क्या? कीथ कहता है, आखिरकार हम मिल ही गए, किलर बी, या मैं तुमको थर्टीन बोलूं। कोकू चौंक जाता है क्योंकि एक्चुअली में वो बी नहीं होता, थर्टीन लिखा होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप हमारे Instagram अकाउंट को भी फॉलो कर सकते हैं।